गुड मॉर्निंग बच्चों।
Good morning sir.
Good morning sir.
बच्चों, क्या आपने KVPY का फॉर्म फिल कर दिया है?
KVPY sir ये KVPY क्या है?
KVPY यानी कि किशोर वैज्ञानिक प्रोत्साहन योजना। इसके तहत छात्रों को विज्ञान के क्षेत्र में सरकार की ओर से फेलोशिप प्रदान की जाती है ताकि रिसर्च को बढ़ावा मिले। इस योजना के लिए सरकार एक परीक्षा आयोजित करती है। जो छात्र KVPY परीक्षा में उत्तीर्ण होते हैं उन्हें रिसर्च के लिए सरकार की ओर से अनुदान प्रदान किया जाता है।
सर क्या हम भी KVPY एग्जाम दे सकते हैं?
हाँ बच्चों, जो भी स्टूडेंट क्लास टेंथ पास कर चुका है KVPY की एग्ज़ाम दे सकता है।
सर क्या इसमें कोई परसेंटेज क्राइटेरिया है?
हाँ बेटा, अगर हम क्लास टेंथ के परसेंटेज की बात करें तो जनरल और ओबीसी कैटेगरी के लिए मिनिमम 75 परसेंट और एस टी और पीडब्ल्यूडी कैटेगरी के लिए 65 परसेंट मिनिमम क्राइटेरिया है।
सर क्या ये मिनिमम क्राइटेरिया सारे सब्जेक्ट के लिए है?
नहीं बेटा, केवल मैथ्स और साइंस को मिला के हमको ये मिनिमम क्राइटेरिया कवर करना होता है।
सर हम इसका फॉर्म कैसे फिल कर सकते हैं? क्या इसका फॉर्म हमें ऑनलाइन फिल करना होगा?
हाँ बच्चों, इसका फॉर्म हमें KVPY के ऑनलाइन पोर्टल पर फिल करना होगा और इसकी ओपनिंग डेट, ऑनलाइन पोर्टल की ओपनिंग डेट 6 सितंबर 2020 को थी और 19 अक्टूबर 2020 को इसके ऑनलाइन एप्लीकेशन की क्लोजिंग डेट है, मतलब कि 19 अक्टूबर से पहले पहले हमको इसका फॉर्म फिल कर देना है।
सर इसकी एग्जाम डेट क्या होगी?
बच्चों, इसका एग्जाम डेट 31 जनवरी 2021 है और सेकेंड वीक ऑफ जनवरी 2021 को हम अपने एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं।
सर इसका एग्जाम फीस क्या होगा?
हाँ बच्चों, अगर हम जनरल और ओबीसी कैटेगरी की बात करें तो ट्वेल्व हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ और एस सी एस टी और पीडब्ल्यूडी की बात करें तो सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव रुपीज़ और बैंक चार्जेस अलग से हमें देना होते हैं।
अरे सर ये तो थोड़ा महंगा लगता है।
हाँ बेटा, पर फॉर्म तो हमें फिल करना ही है।
सर इसमें कौन कौन से सब्जेक्ट हमें पढ़ना होंगे?
इसमें हमें मैथमेटिक्स, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी भी पढ़ना है।
थैंक यू सर, आपने आज हमें बहुत अच्छी एग्जाम के बारे में बताया।
बच्चों, हम नेक्स्ट लेक्चर में इसके सिलेबस की बात करेंगे और देखेंगे कि किस तरीके से हम ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं।
Bye bye sir.
Good bye sir.
Okay, bye bye बेटा।